Welcome to the third assembly, AutoCAD Mechanical 3D modeling assembly number 3। पिछले दो असेंबली में बच्चों ने बोला कि सर अचानक से बड़े-बड़े असेंबली चालू कर दिए, छोटा-छोटा असेंबली बताए नहीं। तो आज हम छोटा सा असेंबली बताने वाले हैं जिसका नाम है ओल्डहम कपलिंग। सारे डिग्री डिप्लोमा वाले इसको अच्छे से पहचानते हैं और इसमें जो पार्ट्स हैं वो सिर्फ चार पार्ट्स हैं। एक तो है हमारा फ्लेंज, है ना, centre disc, shaft and taper की, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी छोटा सा लेक्चर होने वाला है बट बेहद इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम इसको एक एक पार्ट करके बनाने वाले हैं। फिर क्या हम उसको करने वाले हैं, मटेरियल अप्लाई करने वाले हैं और फिर उसमें हम आ, जो भी कलर्स वगैरह है वो अप्लाई करेंगे और फिर उसको असेंबल करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आती है कि बाबा उसको समझ में नहीं आती है कि ड्राइंग कैसा है, है ना, और ड्राइंग के हिसाब से लोगों को काम करना नहीं आता है। तो इसका मैं एक ही सॉल्यूशन बताऊंगा कि अपने इंजीनियरिंग ग्राफिक्स को ठीक कीजिए। अगर आपका इमेजिनेशन अच्छा होगा तभी आप ड्राइंग्स को समझ पाएंगे अच्छे से, ठीक है। ऑर्थोग्राफिक्स वगैरह इसके बेस है, अगर आप उसमें चूक जाते हैं तो फिर ये सारी चीज़ें आम लोगों को दिक्कत देने ही वाली है। तो देख लीजिए ये हमारा फर्स्ट है, इसको आप फ्लेंज बोल सकते हो। ये हमारा सेकंड पार्ट है, इसको आप सेंटर डिस्क बोलते हो। ये हमारा शाफ्ट है और ये हमारा टेपर की है। आई बात समझ में? तो चलते हैं हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। किसी भी तरह से कोई दिक्कत आती है then feel free to ask, अपनी माइक खोलिए और पूछिए, ओके। और जो यूट्यूब में देख रहे हैं अगर इसमें किसी तरह से कोई दिक्कत आती है देन पिछले वीडियोस आप ज़रूर देखिए। पिछले लेक्चर्स को अगर आप देखेंगे तभी जाके कौन सा कमांड मैं कब इस्तेमाल करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको डिटेल से मिल जाती है, ठीक है। ओके, लेट्स स्टार्ट. तो मैंने जो इनिशियल सेटिंग करनी थी वो मैंने कर लिया है। हर बार आपको लेयर क्रिएट करना नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ से लेयर्स क्रिएट कर सकते हैं, बराबर ना। तो अभी मैं लेयर्स नहीं बताने वाला हूँ, मैं डायरेक्टली स्टार्ट करूंगा क्योंकि वक्त लगता है उसमें और ये वक्त मैं बचाना चाहता हूँ, ठीक है। सो बाद में हम उसमें मटेरियल्स वगैरह अप्लाई करेंगे। तो चलते हैं पहले पार्ट में। अब ज़रा गौर कीजिए कि इस पार्ट को हम बनाएंगे कैसे। बिल्कुल आसान है, ठीक है। तो बिल्कुल आसान है, हमने कुछ भी नहीं लिया है, हम कुछ भी नहीं कर रहे, डायरेक्ट मैं पार्ट्स मॉडलिंग करने वाला हूँ। तो ये हमारा कौन सा व्यू है, मैं इस साइड से लेने वाला हूँ। देख लीजिएगा इसका टोटल डायमीटर 145 दिया हुआ है यहाँ पे, और ये हमारा 100 का है और इसका जो डायमीटर है वो हमारा 50 का है। तो तीन सर्कल हमें ले लेना है, कोई दिक्कत नहीं है। आप राइट हैंड साइड से काम कर सकते हैं। राइट हैंड साइड को लीजिए ओके, और उसके बाद हमें क्या करना है, सी फोर सर्कल ये लेता हूं, centre, D four diameter 50। 50 के बाद एक और सर्कल लेना है, ये रहेगा हमारा सेंटर, डी फोर डायमीटर 100, ये हो गया। और one more circle we need 145, तो यहाँ से हम डायमीटर उसका 145 ले लेते हैं। That's it. इतना ही हम लोगों को पहले तो करना है। उसके बाद हमें क्या करना होगा, यहाँ से साउथ ईस्ट में जाना है। क्यों? क्योंकि हम लोग राइट साइड से स्टार्ट कर रहे थे। यहाँ से मैं ये ले लिया press pull, and here we have, just wait for a moment. ये देख लीजिए हमारा टोटल, इसकी टोटल हाइट दी हुई है 75। We need to press pull that area 75 mm। तो यहाँ से मैं 75 ले लेता हूँ एंड then यहाँ से आप इसको ऐसे ले लेते हो। इसका क्या है मतलब, तो आप देख सकते हो this is 40, तो आप यहाँ से 40 ले लीजिए। ये हमारा हो गया। आई बात समझ में? ओके, अब इतना करने के बाद हमें क्या कर लेना है, इन दोनों ब्लॉक्स को यूनियन कर लेना है, ठीक है। तो आप यहाँ से सॉलिड यूनियन पे जाइए, दोनों को सेलेक्ट कीजिए और इंटर कर दीजिए। इससे होगा ये कि हमारा दोनों सॉलिड एक साथ जुड़ जाएगा। और अब टू डी को डिलीट कर दीजिए क्योंकि ये बार-बार आपको डिस्टर्ब करेगा, ठीक है। अब इतना होने के बाद ज़रा गौर कीजिएगा हमें और क्या करना है, सो है ना, और क्या करना है हमें देखिएगा। इसके लिए हमें इसको निकालना है। You can see here the width is given 24 है ना, और डेप्थ इज 13। तो हमें क्या करना है, कुछ नहीं, एक लाइन ले लेता हूं ये क्वाड्रेंट से इस क्वाड्रेंट तक, और हम क्या कर लेते हैं, कॉपी कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करेंगे, C O is the shortcut for copy. इधर लेना है 12 इंटर एंड नीचे भी जाना है 12 enter, and that is the way of creating this. Okay, now use this press pull tool, select this region, यहां से आपको 13 डाल देनी है। ओके, here we have. अब यहां से टू डी आएंगे, उसको आप डिलीट कर दीजिए। ये हमारा काम हुआ। अब आप इसको सेव कर सकते हो, ओल्ड हम्स कपलिंग्स। ओके, इसके पीछे भी एक हिस्ट्री है। ओल्ड हम किसी का नाम है जिसने इस कपलिंग को बनाया था, तो इसके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे अभी। ये तो हमारा हो गया। अब अगला क्या है, you can see here the keyway and full dimensions are given here. Keyway taper 1 ratio 100. It means what? इसका मतलब ये होता है, जरा गौर से देखिएगा कि देखिए यहाँ से यहाँ तक का टोटल हाइट दिया हुआ है कितना, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 52.9 mm, ओके। दूसरी चीज़ ये होती है कि हम लोग कैलकुलेट कैसे करते हैं ये टेपर को, मतलब ये दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक ही की है ना हमारा, तो हम क्या करेंगे 75 माइनस थर्टीन कितना हो जाएगा 62। तो 62 को एक के पास रखना है और उसको डिवाइड करना है 100 से, तो 0.62 आने वाला है। आई बात समझ में? तो मैं अभी क्या करने वाला हूं ये देखिएगा, है ना। तो मैं इसको क्या करता हूं, सो ज़रा गौर से देखिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना है, इसको मैं थोड़ा रोटेट कर लेता हूं ताकि हमें काम करने में ज़रा आसानी हो जाए। इस तरह से ले लिया ताकि हम की वगैरह आसानी से बना पाएँ। और हम यहाँ से फ्रंट साइड को सेलेक्ट करते हैं और इसकी जो टोटल लेंथ लेते हैं वो लेते हैं 63 और हाइट कितना लेना है तो मैं टोटल ही ले लेता हूँ 52.9 mm मैंने हाइट ले लिया, 52.9 ले लिया। और इसको ही सेलेक्ट करके कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ से उठाऊँगा और यहाँ पे जाके रख दूंगा। हमने कितना कैलकुलेट किया था 62, मतलब यहाँ से यहाँ तक हमारा डिस्टेंस 62 है। 62 डिवाइडेड बाय 100 यानी 0.62 हमें उसमें से कम करना होगा। आप इस लाइन को सिंपली सेलेक्ट कीजिए, इस पॉइंट पे क्लिक कीजिए और नीचे आ जाइए 0.62 इंटर। इस तरह से हमने ले लिया है और लाइन लेता हूं और लाइन के बाद इस एंड पॉइंट पे जाइए और एंड पॉइंट पे जाने के बाद आप इस पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। और इस तरह से मैंने इस प्रोफाइल को पूरी तरह से बना लिया है। अब मैं इतना नहीं करता, मैं डायरेक्टली इसका 50% माइनस करके ही लूँगा। क्यों पता है? क्योंकि हम वहाँ पर सेंटर में रखने वाले हैं, इसलिए मैं इसको पूरा पूरा माइनस कर देता हूँ। अगर आप चाहें तो इसको रखिए, नहीं तो हटा दीजिए, नो प्रॉब्लम, ठीक है। आप चाहें तो इसको क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर दीजिए और ज्वाइन करने के बाद ज़रा शिफ्ट प्रेस करके मिडिल माउस को प्रेस कीजिए और इस तरह से हमारा ये आ गया है। अब आप चाहें तो इसको सेलेक्ट कीजिए, सेलेक्ट करने के बाद एक्सट्रूड ले सकते हैं। You can see here हमने एक्सट्रूड ले लिया है और इसको कितना में एक्सट्रूड करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा 14 mm का दिया हुआ है। तो आप यहाँ से कुछ नहीं 14 mm ले लीजिए, ठीक है। और मैंने क्या किया, सेंटर से लेना है इसको, तो आप इसको उठाइए और जाके देखिएगा इसका मिड पॉइंट कहाँ है, सेंटर पॉइंट किधर है, तो यहाँ पे हमारा सेंटर मिल चुका है। अब देखिए हमें कितना मटेरियल जितना गया हुआ है उतना ही माइनस कर देना है, बस ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है हम लोगों को, ठीक।
मैंने एक चीज़ गलती कर दी, यहाँ पे जो सेंटर से नहीं लेना था, एक्चुअली जो लेना था वो हमें 25 लेना था। क्यों पता है? क्योंकि इसका टोटल डायमीटर 50 का है, तो हमें जो लेना है यहाँ से 25 ही ऊपर लेना है। देखिए ये हमारा ज़रा सा नीचे की तरफ आया है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा फिर। ओके, I am sorry. और यहाँ से मैं इसको हटा देता हूँ क्योंकि सेंटर हमारा, अ, मिड पॉइंट में लेना है, है ना, तो इस वजह से हमें 25 नीचे से ऊपर करके ले लीजिएगा। देखिए कितनी बड़ी हम लोग गलती करने जा रहे थे, ठीक है। खैर ये गलती से हम सीखते हैं। ये मैंने गलती बताया क्योंकि हम बार-बार इस तरह की गलतियां करते हैं, हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, तो इस तरह से गलती ना करें। और क्या समझते हैं हम लोग, हम सही कर रहे हैं बट हम गलत कर रहे होते हैं, इस वजह से मैंने इसको लिया और फिर से बताया। तो इस तरह से देख लीजिए मैंने इसको यहाँ पे प्लेस कर दिया है। And then we have to subtract from this flange, है ना। यहाँ से हमने लिया है subtract command, select this one space, select this one space, and this is the way of creating the first object. You can see here, you can see the taper properly. और ये हमारा हो गया पहला पार्ट, ठीक है। अभी हम मटेरियल वगैरह नहीं देख रहे हैं, बाद में देखेंगे। आप इसको सेव कर सकते हो। दूसरा पार्ट हमारा क्या है, ये हमारा सेंटर डिस्क है, तो इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। मैं क्या कर लेता हूँ, फिर से you C S double space करके यू सी एस आइकन को ठीक करूँगा और यहाँ से मैं फिर से राइट साइड में चला जाता हूँ। और राइट साइड में जाने के बाद C for circle, D for diameter, 145 और लाइन ले लेता हूँ मैं यहाँ से पकड़ के। ये 145 ही है ना, हमने सही लिया है ना, या you can see here. एक बार चेक करके ज़रूर देख लीजिएगा। So that is good. Okay, line ले लिया मैंने, ओ फॉर ऑफसेट 12 इंटर, यहाँ से मैं ऊपर, यहाँ से मैं नीचे, फिर लाइन ले लेता हूँ। ओके, 12 राइट साइड, 12 लेफ्ट साइड। सो हमें इसकी ज़रूरत अभी नहीं है, ये हमारा काम हो गया। बाकी का एक्स्ट्रा जो है रहने देते हैं, नो प्रॉब्लम। अब यहाँ पे आप साउथ ईस्ट में जाइएगा, साउथ ईस्ट में जाने के बाद देखते हैं हम कैसा काम कर सकते हैं। सो चलिए प्रेस पुल लेता हूँ और ये देख लीजिए हमारा क्या है। सो यहाँ पे देखिएगा ये टोटल कितना हमारा 12.5, मुझे लगता है ये 12.5 है, ये 12.5 है, ठीक है।
बाद में ये जो बीच में बचा है 45 माइनस पच्चीस बचेगा 20 का ये। तो आप क्या कीजिए, ये जो है हमारा 20, फिर इसी तरह से मैं इसको भी और इसको भी और इसको भी 20 का ले लेते हैं, ठीक है। अब दूसरी बात यह है कि मैं इसको लेता हूँ 20 plus 12.5 that is 32.5, okay, so nothing to worry, आप इसी तरह से प्रेस पुल कर दीजिए, ये हो गया। आई बात समझ में? और देखो यहाँ पर भी हमें क्या करना है, सिर्फ 20 का ही लेना है, और यहाँ पर भी हमें क्या करना है, सिर्फ 20 का लेना है। तो एक साइड का हमारा पूरा काम हो गया कंप्लीट। अब इधर से मैं 12.5 का ले लेता हूँ, only 12.5, this is 12.5 and this is also 12.5। ये अलग-अलग ब्लॉक्स हैं, then we have to unite them all. यहाँ से मैंने सबको सेलेक्ट किया और इंटर किया और इस तरह से हमने ले लिया है 12.5 वगैरह सब कुछ। तो डिलीट दिस, है ना। ये देख लीजिए हमारा, ओ my God, oh my God, गलती कर दी है भैया, हमने गलती कर दी, बहुत बड़ा गलती। तो हमें क्या करना चाहिए, आ, मुझे ये पीछे साइड वाला नहीं लेना है, आई बात समझ में। मैं ज़रा सा क्या करता हूँ, आ, पीछे साइड वाला नहीं चाहिए, मैं यहाँ से पकड़ के इसके बराबर, फिर ऐसा, फिर ऐसा, ओके, हमें यहाँ से चाहिए, ठीक है, 12.5 एंड ये भी मैं ले लेता हूँ 12.5 और ये भी मैंने 12.5 का ले लिया, ठीक है, और इस तरह से मैंने कंप्लीट कर दिया। तो ड्राइंग को अच्छे से देखिएगा, गलती नहीं करना है हम लोगों को। देख लीजिए परफेक्ट आ चुका है हमारा। और उसके बाद आप इसको सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से पकड़ के यहाँ ले लीजिए और इस तरह से मैंने इसको डिलीट कर दिया, ठीक है। सेकंड पार्ट हमारा बन गया है, आप देख सकते हैं डी आई फॉर डिस्टेंस। आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि हम लोगों का डिस्टेंस 12.5 है, बाकी का क्या कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ से फिर मैं अगर जाता हूँ यहाँ तक, देन यहाँ से आपका ट्वे-, 20 का आएगा। एक्चुअली मैंने गलत जगह से ले लिया है। सो, ये देखिए हमारा 20 का ही है, इसमें कुछ इशू नहीं है, ठीक है। ये देख सकते हैं आप 20 का ही है। तो इस तरह से मैंने डिस्क भी बना लिया है। अब दूसरा पार्ट भी हमारा कंप्लीट। अभी तीसरे पार्ट की तरफ चलते हैं। ये हमारा छोटा सा शाफ्ट है। आप ज़रा इस पार्ट को देखिए, मैं क्योंकि इसी पार्ट को बनाने वाला हूं और इस पार्ट को बनाने के बाद मैं इसको प्रेस पुल करके पूरा शाफ्ट बना लूंगा, ठीक है। चलते हैं फिर यहाँ से भी मैं राइट साइड में ले लेता हूँ। ये भी हमारा राइट साइड का हो गया है, no problem. C for circle, centre, D for diameter 50 and that's all. और यहाँ से मैं इधर से एक लाइन ले लेता हूँ, यहाँ से पकड़ के मैंने ऐसा ले लिया, ठीक है। एंड then what, ये देखिए हमारा 44.5 का है, तो ओ फॉर ऑफसेट 44.5 इंटर, यहाँ से मैंने ऊपर की तरफ लिया, ओके। एंड दूसरी बात ये रहेगा हमारा 14 का, तो 7.5 फोर्टीन है कि कितना है, सिर्फ ओनली फोर्टीन है ना, तो सेवन का रहेगा एक साइड और दूसरे साइड भी हम सेवन का ही ले लेते हैं। बाकी का कोई दिक्कत नहीं, आप इसको हटा दीजिए and T R double space कर दीजिए, trim them all, trim them all, okay. बस इतना ही करना है हम लोगों को, बाकी का रहेगा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है हम लोगों को, ठीक है। फिर यहाँ से हम लोगों को साउथ ईस्ट में जाना पड़ेगा और साउथ ईस्ट में जाने के बाद हमें क्या करना है, ये रहा प्रेस पुल, प्रेस पुल के बाद यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। अभी टोटल डिस्टेंस यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, सिर्फ इस की वे का डिस्टेंस दिया हुआ है, that is 75। तो मैं यहाँ पे 90 का एक्स्ट्रा ले लेता हूँ, ठीक है। अब 15 एक्स्ट्रा ले लूँगा मैं, यहाँ पे टोटल 90 ले लिया और यहाँ पे जाने के बाद ओनली मैं 15 लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि बीच का जो गैप हमें चाहिए वो 75 का ही चाहिए। अब हम यूनाइट कर देते हैं, इस तरह से मैंने यूनाइट कर दिया और उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे चैम्फर डालनी है। तो कितने का चैम्फर है, you can see here seven two, two point forty five का है, sorry two into forty five का है। तो यहाँ से हमें सॉलिड में जाना है और ये रहेगा हमारा चैम्फर एज, ये लेता हूँ डिस्टेंस टू बाई टू हम लोग ले सकते हैं, टू बाई टू, यहाँ से डिस्टेंस ले लेना है two enter, second distance two enter और ये रहा हमारा edge, enter enter. And what हमें क्या करना है, यहाँ पर भी फिलेट डालनी है, तो आप यहाँ से फिलेट ले सकते हैं, again fillet edge, then select this one, radius three का मैं कंसीडर कर लेता हूँ। And here we have created the shaft. Okay, save कर देता हूँ और इस तरह से हमने शाफ्ट भी बना लिया है। आई बात समझ में? एक और छोटा सा पार्ट है जिसको आप टेपर की बोल सकते हो, this is the smallest part है ना, तो हम इसमें करेंगे, लेफ्ट साइड से ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम, और आप चाहें तो यहाँ से फ्रंट साइड से भी ले सकते हैं, क्योंकि फ्रंट साइड से लेंगे तो हमारा काम और भी आसान होगा, ठीक है। यहाँ से मैं ले लेता हूँ, कितना ले लेता हूँ, देखिए 65 गिवन और इसकी टोटल विड्थ कितनी दी हुई है, तो that is 9। Okay, अब देखिए यहाँ पर भी टेपर दिया गया है वन रेशियो हंड्रेड का, तो यहाँ पे 0.65 हमें कम करना पड़ेगा, क्योंकि 65 डिवाइडेड बाय 100 कितना होगा, 0.65। तो इस साइड जो होगा वो 9 से 0.65 कम होगा। तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, C O for copy, यहाँ से उठा के मैंने यहाँ पे जाके रख दिया और इधर जाके आप 0.65 कम कर दीजिए, ठीक है। एंड then line, and यहाँ से हमें क्या करना है, यहाँ तक लेना है। आई बात समझ में? एंड यहाँ से आपको साउथ ईस्ट ले लेना है। साउथ ईस्ट में जाने के बाद हमें क्या करना है, इसको प्रेस पुल कर देना है। और कितना है टोटल 14, आप देख सकते हैं 14 है कि नहीं है। सो यहाँ पर दिया हुआ है टोटल, ये देख लीजिए 14 का है। तो इस तरह से मैंने चारों के चारों पार्ट्स बना लिए हैं। अब बनाने के बाद हमें क्या करना है, इसमें ज़रा सा मैं एक और चीज़ कर लेता हूँ। क्या करना है देख लीजिए। तो मैं इसको पकड़ता हूँ, है ना, सब सबको पहले मैं क्या कर देता हूँ बाबा, मटेरियल डाल देता हूँ। मटेरियल कैसे डालना है, तो M A T is the shortcut for material browser, और मैं इंटर कर देता हूँ। M A T is the shortcut for material browser, ठीक है। And now we are going to apply some metallic paint to these, uh, objects. तो आपकी मर्जी है, आप इस पे ले लीजिए। यहाँ पे नहीं दिखेगा, हम जब तक इसका शेडेड रियलिस्टिक में कन्वर्ट नहीं करेंगे तब तक हमारा नहीं दिखने वाला है। सो इस वजह से हमें क्या करना होगा, हर एक को रियलिस्टिक में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तभी जा करके हम आसानी से उसमें काम कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो ये हमने पूरी तरह से ले लिया है और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। This are small parts, इसको डिलीट कर देता हूँ। ये रहा हमारा यू सी एस प्रेस करके हमें क्या करना है, इसको ठीक कर लेना है। देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से तो आ रहा है, बट हमें और भी चीज़ करना है। विजुअलाइजेशन में जाता हूँ, सन स्टेटस में जाता हूँ, एक्सपोजर में जाता हूँ, और एक्सपोजर में जाने के बाद ज़रा सा मैं क्या करता हूँ, इसकी थोड़ी सी हाईलाइट कर देता हूँ। Yes you can see here. और इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट को आसानी से देख पाएंगे, ठीक है। It's very nice, कोई बड़ी बात नहीं है, लुकिंग रियलिस्टिक। ओके, सो अब देखते हैं आगे। अभी मैं इसको पकड़ता हूँ, M is the shortcut for move, और मैं क्या करता हूँ, वन सेकेंड, इसको हमें रोटेट करना है। सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से मैं रोटेट लेता हूँ। रोटेट करने के बाद ये ब्लू वाला रिंग पकड़ना है और इसको ऐसे घुमा देना है। एम फॉर मूव कर देता हूँ, ये मिड से लेता हूँ एंड जाके हमें क्या करना है, यहाँ पे रख देना है, ठीक है। Here we have, okay. और इस तरह से मैंने एक को तो ले लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको पकड़ना है टोटल को। M is the shortcut for move, and move करने के बाद हम क्या करेंगे, इस सेंटर से उठाएंगे और जाके हम इसके सेंटर पे रख देंगे। तो इस तरह से देखिए मेरा एक टोटल फ्लेंज शाफ्ट टेपर की असेंबल हो चुका है। अब असेंबली करने के बाद हमें इन तीनों को कॉपी कर लेना है। तीनों को हम कॉपी कर लेंगे इस तरह से। अब हम क्या करते हैं, सो ज़रा गौर से देखिएगा, हमें इसको घुमाना है, सेलेक्ट, रोटेट एंड then इस तरह से मैंने इसको ले लिया है और मैं इसको पकड़ता हूँ, एम फोर मूव, और यहाँ से उठाऊंगा और जाके हम यहाँ पे रख देंगे। और इस तरह से मैंने सेंटर डिस्क को भी रख दिया है। अब हमें इसको भी ज़रा रोटेट करना होगा, तो मैं तीनों को सेलेक्ट करूंगा, स्पेस एंड इसको तो सबसे पहले हमें इस डायरेक्शन में रोटेट करना है, फिर इस डायरेक्शन में रोटेट करना है। आई बात समझ में? And then M is the shortcut for move, and move करने के बाद हमें क्या करना है, इस जगह से उठानी है और आप इसके कॉर्नर में जाके रख दीजिए। Here we have, यहाँ पे ई एन डी प्रेस करेंगे ना तो आपको एंड पॉइंट दिखेगा, तो आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। Here we have created the assembly of Oldham, ये हमारा कंप्लीट हुआ। अब ज़रा सा हम इसको क्या करेंगे, एक्सप्लोड करेंगे, ठीक है। तो मैं सबको सेलेक्ट करूंगा, यहाँ से कॉपी लूंगा और here we have, ठीक है। अब क्या है भाई, कुछ नहीं है, है ना। मैं इन तीनों को पकड़ता हूँ, एम फोर मूव, और इसको पकड़ के मैंने ऐसा कर दिया, ठीक है। And then select this one and this one, और यहाँ से मैं मूव करता हूँ, इधर से पकड़ के ऐसा लिया, ठीक है। इसको सेलेक्ट करेंगे, एम फोर मूव, ये हो गया। आई बात समझ में? मैं इसको ज़रा सा साइड में रख देता हूँ, इस तरह से मैंने इसको साइड में रख दिया ताकि हम आसानी से इसको एक्सप्लोर कर पाए। एम फोर मूव कर दीजिए, and here we have, and then select this one, ऐसा ऐसा, ई here, okay, save कर देते हैं। तो देखिए I hope ये ओल्डहम कपलिंग एक छोटा सा असेंबली था, इसमें कोई बड़ा लॉजिक नहीं था, है ना। और ये हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया है, है ना, आप देख सकते हैं। और इसमें हमने अपने पसंद के हिसाब से मटेरियल भी डाल दिया है, उसको असेंबल भी कर दिया है और उसका एक्सप्लोजन भी कर दिया है। तो I hope ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आई होंगी, है ना। किसी भी तरह से कोई दिक्कत आती है then feel free to ask. Okay, thank you for this session, thank you for joining digitalCAD. Bye bye, good day, take care.